आज है संडे और एक हफते के बाद दिवाली है नेक्स संडे कमिंग संडे जो है उसमें दिवाली है कल हमने दिवाली की लाइट्स लगवाली है अपनी दोनों बालकरी में बहुत अच्छी सी वाइप सारी है दिवाली की वाइप सारी है और दिवाली तो मेंन फेस्टिवल है ही इंडिया का बहुत धूंधाम से बनाया जाता है हमारी भी वही कोशिश है कि हम बहुत अच्छे से इस तुहार को सेलिबरेट करें तो अभी हमने एक मंदिर और किया था तो अभी भीजा का कॉल आयकी मंदिर आपका Ready हो गया है तो हम चारे utilizar लेने दिखा तो снова अपको कैसा मंदिर और क्या मांच मेरी और झेल और की समय और कैसा मंदिर बीपोषा का जगा बनायेगे मंदिर के लिए तो चलिए हमारे सार ले ने चलते हैं घर के लिए मंदीर हम पहुंच गए हैं मंदिर की डिलीवरी लेने के लिए हमने जो मंदिर बाई किया है वो किया है यहां से उस शॉप का नाम है महालक्ष्मी फरनीचर जो कि सदर बजार में है और यह इस शॉप है और देखने में शॉप वो छोटी है बट इसके इतने सारे गोडाउंस है ना चो एक चोटे बहुत सारे इनने ग्रटवांस हुआ है अब हम आपको लेकर के चलते है उस गोडाउन में जहां हमारा": यहां पर बहुत सारे मंदिर का स्टॉक है और यह जो मैं आपको दिखा रही हूं वह वाला हमारा मंदिर नहीं है हमारा मैं आपको घर जा कि उसके अन्बॉक्सिं दिखाऊंगी कैसी आप नहीं साथ से केस्टमाइज बिरा सकते हैं अगर आपको पिचल दिखा रहे हैं इनको गूगल की है आपने जो भी कस्टमाइज कर देते हैं इस सारे मंदिर से सुनदर-सुनदर मंदिर ना देखके ड़ रखर हा कि यह वला भी लेलो यह भी लेलो बट ठीक है मिसले सुख्रा नÄंby uh the JUST बैया ने दो मंदिर बताया है ह manure कितने संदर है неп JAM तो लोग है विस्व कॉरियन मार्बल में और इनके प्र 110 पर हषाप से था यह बहुत जाधा है बढ़ ये मंदिर देखने में में बहुत संदर है कबीर भी हमारे साथ आए मंदिर के लिवडी लेने कबीर क्या चाहेंगे आप मंदिर मंदिर लेने आयो ने क्या करने आयो फिर देखने आयो ठीक है ओके चलो बाइ बोलो बाइ या रहें절 कि एक अब आयो अब क्याने निया हो बाइब कर रहा है तौ पोय। को आभेल लेने इसके लिवड़ार मंदिर इसके ओपनें कर रहा है कबीर enabled techniques तो चलिए मैं आपको एक फाइनल लुक देती हूं क्योंकि इसका सब रैपिंग सब उतार दी है यह हमारा मंदिर यह वाइट और ब्राउन कलर में मिक्स हमने लिया है ताकि हमारे ड्रॉइंग रूम के फरनीचर के साथ वो मैच हो और चली मैं आपको इसके गेट पर गड़ा खुल के दिखाती हूं तो देखिए यह है दर्वाजा खुलने के बाद उसका लुक दर्वाजे जो है इसके स्लाइडर्स है वो स्लाइडिंग की तरह अंदर चले जाते हैं उससे स्पेस भी सेव हो जाती है और यह पीछे जो है ओम की शीट बनी हूई है बेटर लुक के लिए लाइट भी आउन क चार चोटी चोटी शेल्फ बनी हूई है और बीच में जो है एक चौकी है जो ओम की शीट के नीचे आती है यहां पर हम भगवान जी की मूर्ति रखेंगे सो यह है हमारा पूरा मंदिर का लुक इसमें जब हम मूर्तियां रखेंगे और डेकोरेट करेंगे तब भी आपको दिखाएंगे और एक चीज यहां पर देखें चुटी सी बेल भी लगे हुई है जो गाइस मैं पहुंच गई हूँ गुडगाओ के एक बहुत बड़े स्टोर में जहां पर हमने बहुत सारी विराइटी ओफ मूर्ति देखी हैं बगवान जी की मूर्ति एवरी एवरी लिक हर टाइप की बगवान जी के मूर्ति हैं आपर अविलेबल है मैं चलिए आपको स्टोर का एक छोटा सा ग्लिम्स देती हूं हर टाइप की हां पर मूर्ति है और इतनी सुन्दर सुन्दर मूर्तियां है न हमने अपने मंदिर के लिए सभी मूर्तियां यही से बाई की हैं बहुत बड़ा शोरूम है और अपार्ट फ्रोम मूर्तियां यहां पर और भी बहुत सारी चीज़े हैं लाइक आपको बेडशेट्स, ब्लांकेट्स, मैट्रेस, वाल क्लॉक्स, शोपेस आइटम्स, फाउंटेंस, विंचाइन्स, सब भी बहुत कुछ डेकोरेशन का यहां पर आइटम है और अट्राक्टिव, अट्राक्टिव से शोपीस हैं इस्ते आप अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं बहुत ही प्यारा So guys, let me introduce Mukul, जो इस store के ओनर है और वो अपने store के बारे में कुछ बताएंगे, काफी कुछ बताएंगे, पिकिस बहुत बड़ा स्टोर है बताने के लिए Sure, hello everyone, we have this home decor showroom at Hero Honda Chowkurdrao. So I can say this is one of the biggest home decor showroom in Doograo. So we have approximately 25,000 square feet area of display. So you can find each and every home decor products. We have almost 35 different sections related to home decor. We have I can say crockery section and other different sections where home decor की जहां पर सारी चीज़ें पर्चेस का सकते हैं at a very reasonable price. Right, और हमने अपना पूरा मंदर यही देखरेट किया है, मूर्तिस का कलेक्शन तो I love this, seriously I love this. So man is one of our very regular customer. So definitely guys you can check out this tour for every home decor item. So thank you Mukul. Thank you. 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 यह हमारी बिटिया मंदिर में गनेश जी को सबसे पहले विराजमान करा रही है जै हो सनाया और यह हमारे गनपती जी यहाँ पर हमारे मंदिर में आ गए है स्थापित हो गए है यह दिखिए गाइस मंदिर हमारा पूरा सेट हो गया है और इसमें हमने मूर्तियां सजादी हैं और जो समान हमारे पास था उसे डेकोरेट कर दिया या थोड़ा बोच जम्य मार्किट से लेकर आई थी उससे हमने मंदिर को डेकोरेट कर दिया है दिवाली के लिए हमारा मंदिर तयार है जल्दे से कमेंट्स करके बताइए कि आपको हमारा मंदिर और उसमें सजाई हुई मूर्तिया कैसी लगी विशिंग यू आल वेरी हैपी और प्रॉस्परस दिवाली फ्रॉम अल उस तो अल आफ यू थैंक यू बाबाई